दोस्तों आज इपन बात करने वाले हैं गूगल एड़वर्ट केंपेनिंग के केंपेनिंग अपनी एपरूप हो गई है लेकिन एपरूप होने के बाद भी अपना एड रन नहीं हो रहा है यह क्यों होता है आपके लिए कंप्लेट जयनकारी दोंगा दोस्तों इस वीडियो में आप इस वीडियो को बिलकुल इसके मत कीजएगा मेरा आपसे बादा है आपकी इस समयसा का समाधान में कर दूँगा दोस्तों गूगल एडवर्ड में अपनी केमपनी एपरूफ होने के बाद क्यों रन नहीं होती है कंप्लेट जयनकारी इस वीडियो में दूँगा नमस्कार दोस्तों मैं अंकित आप सभी लोगों का आपके अपनी यूटिब चैन टैक्निकल साथी को स्वावत करते हूं चले सीख लेते दोस्तों आज अपन सीखने वाले हैं अगर अपने गूगल एडवर्ड पर कोई एड लगाया हुआ है मतलब कि अपनने कोई केमपनी लगाई हुई है और वो एप्रूब हो गई है लेकिन उसके वाद भी वो रन नहीं हो रही है तो वो कैसे होगी क्या पॉलम आ रही है सभी सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में दूंगा दोस्तों उससे पहले बताना चाहूंगा मेरी खुद की एक अवर्टैमें लिगरा मैं कर सकते हैं एस आफ चाहा है भास कर सकते हैं मैं आप Google फूल यूग धूए वार्थ यहाँ पर द्याना आपको अपनी जी मैल आइडी से मिलन करना होगा का दीयों सा Алड जिए कलिक करने हिए अब किलिध करनने हुए यहाँजिक करने वाद अपको अपना अकाऊ प्रोसेश दोस्तो पीसी और मोवाईल में सिस्टम थोई से अलग-अलग होते हैं लेकिन सम्टिंग काम भूई करता है तो आपके आपके गूगल एडवर्ड यह पन सच करेंगे दोस्तों अब ध्यान दीजिए यहां पर आपको किलिक कर देना है गूगल एडवर्ड इसनाओ यह वैपसाइड गूगल के ओफिसद इस पे किलिक कर दीजिएगा कि इस पाप किलिक करेंगे दोस्तो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस हो गा आपके मोवाईल में भी ऐसा आएगा और कंपूटर इससे में ऐसा ही आएगा आपको कर देना है के लिए गेट इस्टार्टर द्यान दखिएगा पेले आपकी जीमेल आईटी लोगिन होआ चाहिए जाए कि मेरी जीमेल लोगिन थी आप ग्लिक करेंगे दोस्तों है ना और थोड़ा सेकंड आपने बेट करेंगे दोस्तों देखिए गूगल का ऑफिसल है ना बैपसर खुल गई है गूगल आपने डूमेल चैल उसारा रहो हुई जो बी आपने अपनी इड़ी से जैम्पूरिय बना ही हुई है उसी आईडी से आपको लोगन कर लेना है तेकि देगे मेरा लोगो बना चुका है आपक लोगो अपना चुका है आपको अको अना एग जी देखिए ज peppi मिसमा को अगत इसनी करिए पर किलिक करने में पड़ोव्ह करेंगे कि दूश्ट करने करते गारी दोश्ट कुर्षाय के दिभारे में छोडेंगे पर प्रहarta हुआ इस नहीं लाइन खरतें ओना निखने लो लिखानाते हैं इसलेको कियो लिए एड फिर भी नहीं रणो रहा है, क्यों मोरा आप पूल है आप देखिया को प्रेले आप देखिये अपने इस पर क्लिक करेंगे टीन लाइन दोस्तों यह पूरा complete मतलब मैंने add लगा दिया है उसके बाद भी यह रन नहीं हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है इसी problem का आज मैं आपको समाधन कर दूँगा कि यह कैसे होगा हम सब्सक्राइब करना क्या यह धो करना कहोंडगा गर्सी लेक्लाका क्लिक विलेगा अव्य जो अगiltरा को सब्सक्राइब इह हां, यह हो गया, ठीक है, अभी देखें दोस्तों भी खु़ला नहीं है, एक मिट देए, जा आएंगे हैं, फिर फिर होंपर आएंगे हैं अपर, आप सब क्यांपनिग प्रिक करेंगें आपर लिए तो क्यांपनिग दोसरे देखेंगे, यह मैंने एड लगा हुआ है, इस तो आपको कुछ भी नहीं करना है इसकी आपनी CPC भरी हुई है, जितना भी पैसेस में लगा हुए है, पर क्लिक के, उसमें तो आपको चैन्जस करना होगा, वह चैन्जस कैसों होगे, आपको क्लिक कर देना है, इस पर Ad Group पे, दोस्तों, आपको क्लिक करते हैं अपने अपने इड गूर्फ पे क्लिक करने के बाद सुझ धान दीजिए, यहां पर लिखा हुआ, मैक्स दौट CPP हैना, यह CPV जो लिखा हुआ है, इसका को क्लिक करना है, जिसे की मेरा आप लिख सकते हैं लिखा हुआ है 0.5 हैना, पैसे, त यह लिखा हुआ है मैक्स सीपीप रुपए 0.05 यह देखिए दोस्तों एक पैंसल का निसान आपको दिखने को मिला है इस पर किलिक कर दीचेगा यहां पर दोस्तों थोड़ा को चेंज कर देना इसलिए मैं पर तीन पैसे बढ़ा दूँगा यहां पर तीन पैसे बढ़ा दू हुए है उसमें 2-5 पैसे 10 पैसे बढ़ा के देखिएगा आपकी फूल्स हो जागा दूस्तों मैं काफी बार इस पर चला चुका हूँ मुझे उम्मीद है अपने पैसे को जादे ही कम भर दी है अप्रूप तो हो जाता लेकिन दोस्तों गूगल होता है आपना गूगल एड काम बन जाएगा इस तरीके सो तो आप गूगल एड केंपनिंग को रन कर सकते हैं अप्रूप होने के बाद नहीं आर चल लएगी दोस्तों मुझे उम्मीद है अब आप लोग जानगे होंगे गूगल एडवर्ड में अपनी केंपनिंग एड़ूप होने के बाद दी क्यों अगर आपकी इस समस्ता के समाला हमने हमारी वीडियो से किया हो तो हम आपसे नहीं करने विजन करेंगे दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और जो नीचे बाला बटन देख रहे हैं सब्सक्काइब वाला उसको दबाके बेल आइक मुझे उसको दबाएगा ताक र भीडियो